नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां आपको मिलती है वित्तीय जानकारी से जुड़ी सभी जरूरी बातें। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही खास टॉपिक पर, पैन कार्ड 2.0। जी हां, ये नई सुविधा हर पैन कार्ड धारक के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। भारत सरकार ने पैन कार्ड को और ज्यादा स्मार्ट और डिजिटल बनाने के लिए पैन कार्ड 2.0 लॉन्च किया है। इस नई तकनीकी के तहत पैन कार्ड अब न केवल पहचान पत्र के रूप में काम करेगा, बल्कि इससे सुरक्षा और डिजिटल सुविधाओं को भी बढ़ावा मिल दिया गया है। तो चलिए जानते हैं पैन कार्ड 2.0 के कुछ प्रमुख फायदे। पहला है पैन कार्ड का डिजिटलाइजेशन। पैन 2.0 की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसका डिजिटलाइजेशन कर दिया जाएगा। आसान भाषा में कहे तो पैन 2.0 का फिजिकल कार्ड नहीं मिलेगा, इसका डिजिटल कार्ड बनेगा। इससे पैन कार्ड के फर्जीवाड़े को रोका जाएगा। हर पैन कार्ड पर एक यूनिक क्यूआर कोड होगा, जिससे स्कैन करके आपकी डिटेल्स तुरंत वेरीफाई की जा सकती है। सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए इसे आपके बायोमेट्रिक डेटा जैसे आधार से लिंक किया जाएगा। नई तकनीकी के जरिए नकली पैन कार्ड को तुरंत पकड़ा जा सकता है। पैन कार्ड 10 डिजिट नंबर का होता है, उसके अलग-अलग मतलब होते हैं, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताता हूं, अंत तक बने रहें। पैन कार्ड में 10 अंकों का एक यूनिक कोड होता है। इसे अल्फा न्यूमेरिक यानी शब्दों और नंबरों में जारी किया जाता है। पहले 5 शब्द अल्फा यानी अंग्रेजी के अक्षर होते हैं। ये ए से जेड के बीच में कोई भी हो सकते हैं। पहले 3 अल्फा में पैन कार्ड का सीरियल नंबर होता है। चौथे अल्फा में व्यक्ति या कंपनी की पहचान की जाती है। अगर पैन कार्ड किसी व्यक्ति का है तो पी लिखा होगा और अगर किसी कंपनी का पैन कार्ड है तो सी लिखा होगा उस पर। पांचवें यानी आखिरी अल्फा में सरनेम का पहला अक्षर इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद अगले 4 न्यूमेरिक कैरेक्टर नंबर होते हैं। ये इनकम टैक्स विभाग की सीरीज को दिखाते हैं। दसवां यानी पैन नंबर का आखिरी अंक अल्फाबेट होता है या एक चेक डिजिट होता है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी पैन कार्ड 2.0 के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट सबसे पहले मिले। धन्यवाद। जय श्री राम, जय श्री राम।